अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr. Irfan Ahmed, आप सबको खुश आमदीद। अगर आपके घुटने में या हिप में arthritis है, आपकी उम्र 40 और 50 साल के दरमियान है या इससे ज़्यादा है, आपने किसी आर्थोपेडिक सर्जन को, फिजियोथेरेपिस्ट को विज़िट किया है और उसने कहा है कि आपके घुटनों के अंदर या हिप के अंदर वेयर एंड टेयर का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, अब आप इस बात से परेशान हैं कि इस वेयर एंड टेयर के प्रोसेस को कैसे रोका जाए, तो आप इस video को देखें, क्योंकि मैं इस video के अंदर आपको इंतहाई latest and updated medical scientific tips दूंगा, जिनकी मदद से ना सिर्फ आप अपने वेयर एंड टेयर के प्रोसेस को रोकेंगे, अपने knee arthritis को, hip arthritis को Control करेंगे, बल्कि ऐसी वर्जिशें भी दूंगा जिनकी मदद से आपकी पेन हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और आपका वेयर एंड टेयर का प्रोसेस भी रुक जाएगा। video के इसी से हम डिस्कस करेंगे जिन पेशेंट के अंदर हिप या नी का arthritis होता है या वेयर एंड टेयर का प्रोसेस होता है, दुनिया में किसी भी आर्थोपेडिक सर्जन या फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाएंगे तो इन तमाम पेशेंट को चार चीज़ों के बारे में ज़रूर बताएंगे। नंबर वन, lubrication, यानी कि ऐसी एक्सरसाइज है जिनसे हमारे जॉइंट के अंदर lubrication हो। नंबर टू, एरोबिक कंडीशनिंग, ताकि हमारा हार्ट, लंग, हमारे ओवरऑल मसल बेहतर तरीके से काम करें। And number three, weight bearing exercises, यानी कि ऐसी एक्सरसाइज जो हम खड़े होकर करें जिससे हमारे नीज के ऊपर, हिप्स के ऊपर वेट आए और हमारे जॉइंट के अंदर स्ट्रेंथनिंग आए। And number four, stretching exercise है, क्योंकि जब हमने देखा है कि जो ही हमारे नी में या हिप में पेन होती है उसके बाद तो जॉइंट के अंदर इन्फ्लेमेशन होती है और सराउंडिंग में मसल स्टिफ हो जाते हैं। अगर हम उन मसल को फ्लेक्सिबल रखेंगे तो उससे हमारे जॉइंट और के अंदर वेयर एंड टेयर का प्रोसेस कम हो जाएगा। तो आइए हम आपको उन एक्सरसाइज की तरफ लेके चलते हैं जिनकी मदद से आप अपने हिप और नी जॉइंट की पेन को बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ये ध्यान रखिए कि आप हिप या knee arthritis के पेशेंट हैं तो जो सबसे पहली कंप्लेंट आप करेंगे कि सुबह सो के उठते हैं आपके हिप जॉइंट के अंदर stiffness होगी, आपकी नी जॉइंट के अंदर stiffness होगी, जिसको हम morning stiffness का लफ्ज़ बोलते हैं। Morning stiffness होने की बड़ी वजह ये होती है कि जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड है, जो जॉइंट के अंदर ल्यूब्रिकेटिंग फ्लूइड है, वो स्टिकी हो जाता है। तो सबसे पहले हमने सुबह सो के उठने के बाद पाँच से छः मिनट की आपकी जॉइंट को ल्यूब्रिकेट करने वाली एक्सरसाइज करनी है। उसकी मिसाल यूँ समझिए जैसे हम सुबह गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और कोशिश करते हैं कि दो से पाँच मिनट गाड़ी स्टार्ट रहे, क्योंकि इतना देर गाड़ी खड़ा रहने के बाद आपका जो इंजन का ऑयल होता है वो स्टिकी हो जाता है और उसको lubrication बेहतर करने के लिए हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। इसी कंसेप्ट को आपने अपने जॉइंट को ल्यूब्रिकेट करने के लिए करना है। तो आइए इन वर्जिशों को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली एक्सरसाइज जो हमने करनी है वो नी जॉइंट की morning stiffness को कम करने के लिए करना है। आपने सुबह सुबह उठना है, कोई हीटिंग पैड अपने पास रख लें, वार्म बोतल रख लें, दस से पंद्रह मिनट के लिए आपने नी की सराउंडिंग में लगा लें, दस से पंद्रह मिनट के लिए आप हिप की सराउंडिंग में लगा सकते हैं। अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं, वह आपके पास हीटिंग पैड नहीं है, वार्म बोतल नहीं है तो कोई ऐसी बात नहीं, आप सिंपल एक्सरसाइजेज की मदद से भी अपने नी और हिप जॉइंट को वार्म कर सकते हैं। नंबर वन एक्सरसाइज के अंदर आपने क्या करना है, आपने इस तरह से लेग्स को पकड़ लेना है और अपनी लेग को, नी को आराम से सिंपल नीचे लेके आना है और ऊपर लेके जाना है। इसको हम जो है नी एक्सटेंशन और फ्लेक्शन बोलते हैं। आपने सिंपल अप एंड डाउन करते रहना है। आपने पंद्रह से बीस दफ़ा इस तरह से करना है, फिर आपने ब्रेक ले लेना है। फिर इसी तरह से दूसरी टांग पे आराम से आपने टांग को ऊपर लेके जाए, फिर नीचे लेके आए। जब यूँ करेंगे तो उससे आपके quad muscle, front thigh muscle के अंदर भी स्ट्रेंथ आएगी। साइड बाय साइड आपके जो हैमस्ट्रिंग हैं, काफ मसल हैं, उनके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। आपका पंद्रह से बीस दफ़ा दोनों टांगों पे करने के बाद आपके जॉइंट की, नी जॉइंट की जो lubrication है बेहतर हो जाएगी और आपकी morning stiffness में भी कमी आएगी। नंबर टू एक्सरसाइज का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो हिप जॉइंट की जो stiffness में कमी लाना है। इसके लिए बहुत आसान और सिंपल तरीका ये समझ लीजिए कि आपने अपना वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स लिखना है अपने हिप से। आप ये देखिए सिंपल आपने वन ये आप लिख रहे हैं, फिर आप नंबर टू कोशिश करें बड़ा बड़ा करके लिखें टू, फिर बड़ा बड़ा करके थ्री, बड़ा बड़ा करके फोर, बड़ा बड़ा करके फाइव, बड़ा बड़ा करके सिक्स। इस तरह से दोनों टांगों पे आपने दस तक लिखना है। उससे आपके हिप जॉइंट की stiffness में कमी आएगी और जो सुबह सो के उठते आपको लगता है हिप मेरी अकड़ी हुई है वो बेहतर हो जाएगी। नंबर थ्री एक्सरसाइज के अंदर हमने हिप और नी जॉइंट को कंबाइंड एक्शन लेंगे ताकि दोनों जॉइंट की stiffness में कमी आए। इसलिए बहुत सिंपल और आसान टेक्निक है। आपने हील स्लाइड के साथ अपनी टांग को मोड़ना है, जितनी आराम से मुड़ती है, और फिर वापस लेके जाना है। फिर सिंपल आपने नी और हिप को मोड़ना है, ऊपर तक लेके आए और फिर यहाँ पे जाके आपने थोड़ा सा पुल करके फिर वापस नीचे रखें और फिर सीधा कर दें। फिर आपने सिंपल आपने हील स्लाइड के साथ आपने नी को बेंड किया, हिप को बेंड किया, फिर ऊपर उठाया और थोड़ा सा अपने हाथ जो है नीचे हैमस्ट्रिंग के ऊपर रखने हैं, ऊपर से नहीं डालें ताकि नी जॉइंट के ऊपर स्ट्रेस ना पड़े, और अपने नीचे पुल करके फिर वापस लेके आ जाना है। दस से पंद्रह दफ़ा दोनों टांगों पे करेंगे, जिससे आपकी morning stiffness कम होगी और आपके दोनों जॉइंट की lubrication में बहुत बेहतरी आ जाएगी। ये ध्यान रखिए कि इन तीन एक्सरसाइजेज को आपने पाँच से छः मिनट के लिए करना है, हर रोज़ करना है, सुबह उठने के बाद करना है, सुबह नाश्ते के बाद कर सकते हैं, नाश्ते से पहले कर सकते हैं, जो भी आपको टाइम मिले। लेकिन ये morning stiffness को कम करने वाली वर्जिशें हैं। ये बहुत ही आसान और सादा वर्जिशें हैं। आप ये भी कर सकते हैं कि एक वर्जिश को एक से दो मिनट करें ताकि आपके पाँच से छः मिनट पूरे हो जाए। अब नंबर टू स्टेप को हम डिस्कस कर लेते हैं, एरोबिक कंडीशनिंग, यानी कि हमने अपने हार्ट लंग्स को कैसे मेंटेन रखना है। तो उसका तरीक़ेकार है कि हम अपनी वॉक, जितनी वॉक कर सकते हैं करें, जब तक हमारे हिप में, नी में पेन ना शुरू हो जाए। अगर आप एज ए बिगनर हैं तो आप ये कोशिश कर सकते हैं कि आप हर दो घंटे के बाद दस दस मिनट की वॉक करें।
आप एक महीने के बाद कोशिश करें कि 15-15 मिनट की वॉक चार दफ़ा कर लें और अगर आप दो तीन माह के बाद आपको लगता है आपके हिप और नी में पेन में बहुत कमी है, stiffness में कमी है, तो आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम वॉक करें। नंबर टू, आपके लिए बहुत बेहतर होगा कि आप एक रिकम्बेंट बाइक ले लें, साइकिलिंग करें। साइकिलिंग से भी हिप और नी जॉइंट की lubrication भी बेहतर होती है और साइड बाय साइड हमारे हार्ट और लंग्स की कंडीशनिंग भी बेहतर होती है। ये ध्यान रखिए, जो हिप या knee arthritis के पेशेंट होते हैं, अगर नंबर वन जो हम उनको एक्सरसाइज बताएं जिससे उनकी एरोबिक कंडीशनिंग बेहतर होगी, उनके जॉइंट के लिए बेहतर होगी, तो वो स्विमिंग है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, आपकी सराउंडिंग में कोई स्विमिंग पूल है, अगर आपको स्विमिंग नहीं भी आती तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप स्विमिंग पूल के अंदर जाके वॉक कीजिए, फॉरवर्ड बैकवर्ड साइड वे, और सिंपल रॉड को पकड़ के आप फ्री स्टाइल किकिंग करें, उससे भी आपकी कंडीशनिंग बहुत बेहतर हो जाएगी। तो जो मैंने आपको टिप्स दी हैं, अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपके हिप और नी की पेन हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। ये ध्यान रखिए, वेट बेयरिंग एक्सरसाइज का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो हमारे जॉइंट की, हमारे मसल की, हमारी लेग की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करना है। क्योंकि जो लोग नी ऑस्टियोआर्थराइटिस या hip osteoarthritis के साथ होते हैं, साइड बाय साइड उनको ऑस्टियोपोरोसिस भी होता है और दुनिया में साइंटिफिकली बात साबित है कि ऑस्टियोपोरोसिस को बेहतर करने के लिए वेट बेयरिंग एक्सरसाइज करनी चाहिए। इसलिए नंबर वन एक्सरसाइज मैं अपने पेशेंट को देता हूँ कि आपने कोशिश करना है कि दीवार से अपने पाँव एक फुट आगे कर लें, इसको हम वॉल स्क्वाट बोलते हैं। अपना सर लगा लें, अपने कंधे लगा लें और अपनी पूरी बैक दीवार के साथ लगी हो। आहिस्ता आहिस्ता आप नीचे जाएं और कोशिश करें कि आपने जो हिप है वो नी से ऊपर है, इसको हम मिनी स्क्वाट्स बोलते हैं और आपने पंद्रह से बीस दफ़ा करना है। ये भी बात ध्यान में रखिए कि जो हम वेट बेयरिंग एक्सरसाइज करेंगे वो मिडल ऑफ द डे करेंगे, यानी कि ड्यूरिंग द डे हमने करनी है। मॉर्निंग के अंदर हमने lubrication वाली एक्सरसाइज करनी है और ड्यूरिंग द डे हमने वेट बेयरिंग एक्सरसाइज करनी है। पाँच से छः सेकंड का होल्ड करेंगे, फिर आप ऊपर आ जाएंगे। अगर आपसे खुद से ऊपर नहीं आया जा रहा तो आप शुरू में दीवार का सहारा भी ले सकते हैं। जब आपकी स्ट्रेंथ और अच्छी हो जाए तो आप फिर कोशिश करें कि नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के स्क्वाट तक लेके जाने की कोशिश करें। ये बहुत अच्छी स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज है। अगर आप इस पोजीशन को थर्टी सेकंड से वन मिनट का होल्ड करने काबिल हो जाएंगे तो मैं आपको मेक श्योर करता हूं कि आपकी हिप और नी की पेन कभी नहीं आएगी और हमेशा के लिए आपकी लेग स्ट्रांग रहेंगी। वेट बेयरिंग की नंबर टू एक्सरसाइज जो बहुत ही आसान और सादा है और आप दिन के अंदर किसी भी हिस्से में कर सकते हैं कि आप अक्सर चेयर पे बैठे हैं तो कोशिश करें कि जब भी चेयर पे बैठें आधे घंटे के बाद, घंटे के बाद दस दफ़ा चेयर से सिट स्टैंड कर लें। इसको चेयर स्क्वाट्स भी बोलते हैं। आपने करना क्या है कि चेयर पे बैठे हुए हैं, आपने आराम से अपनी कमर सीधी करें, दोनों हाथ अपने आर्म्स पे रखें और खड़े हो जाएं। खड़े होकर जाके अपनी पोजीशन को सीधा करें, अपने हिप्स को स्ट्रेट करें, नीज को स्ट्रेट करें और फिर आराम से नीचे बैठ जाएं। फिर आप आराम से उठें और फिर खड़े हो जाएं। ये बहुत ही आसान और सिंपल वर्जिश है, ये हर कोई कर सकता है, ये फंक्शनल एक्टिविटी है और रोज़ाना हमें कई दफ़ा चेयर से उठना पड़ता है। अगर आप इस एक्सरसाइज को डेली लाइफ का हिस्सा बना लेंगे तो उससे आपकी लेग मसल बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। हिप और नी मसल की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने के लिए एक बहुत ही आसान और सिंपल मेथड है कि आप एंकल वेट्स का इस्तेमाल करें। कोशिश करें कि दो से ढाई किलो के वेट्स का पेयर बाय कर लें और अपना ये कोशिश करें कि आप एंकल के अराउंड बांध लेंगे जैसे मैंने बांधा हुआ है। आपने इसके साथ अपनी एक्सरसाइज करनी है। सबसे पहले चेयर से पीछे खड़े हों, दोनों हाथ अपने चेयर के पीछे रखें, कमर सीधी रखें और साइडवेज अपनी लेग को लेके जाएं।
आप 10 से 15 दफ़ा साइडवेज लेके जाएंगे, उससे आपके हिप के एबडक्टर मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। फिर अपने चेयर के पास चले जाएं और अपनी लेग को पीछे लेके जाएं। 10 से 15 दफ़ा इस तरह से करें, इससे आपके हैमस्ट्रिंग मसल, ग्लूट्स मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। इसके बाद साइडवेज यूँ खड़े हो जाएं और लेग को फॉरवर्ड लेके जाएं। जब इस तरह लेग को फॉरवर्ड लेके जाएंगे तो आपके क्वाड्स मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। इसके बाद आप सिंपल अपनी बैकवर्ड बेंड करने की कोशिश करेंगे नी को, ये नी की फ्लेक्शन और एक्सटेंशन है, इससे आपके हैमस्ट्रिंग मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। इसके बाद इस तरह साइडवेज हो जाएं और सिंपल लेग को अप एंड डाउन मूव करेंगे। जब आप इस अप एंड डाउन मूव करेंगे तो आपके फ्रंट जो ग्लूट्स मसल हैं, फ्रंट थाई मसल हैं, उनमें स्ट्रेंथ जो है इंप्रूव हो जाएगी। ये बहुत ही सिंपल और आसान स्ट्रेंथनिंग प्रोटोकॉल है जिससे आपकी वेट बेरिंग एक्सरसाइज इंप्रूव होंगी, जिससे हिप और नी मसल की स्ट्रेंथ इंप्रूव होगी, इससे आपका हिप एंड knee arthritis जो है वो बहुत बेहतर तरीके से कंट्रोल होगा। हिप और knee arthritis को कंट्रोल करने के लिए, वेट बेरिंग के अंदर एक्सरसाइज करने के लिए एक बहुत ही आसान और सिंपल मेथड ये है कि इलास्टिक लूप का एक सेट बाय कर लें। ये 5 से 6 इलास्टिक लूप आएंगे, एक पैकेट के अंदर होंगे, बहुत महंगी चीज़ भी नहीं है, 2 से ढाई हज़ार के अंदर होगा। अपने बैग के अंदर डालिए, दुनिया में कहीं भी जाके आप अपनी लेग की स्ट्रेंथ को इंप्रूव कर सकते हैं। इसको भी आपने क्या करना है कि आपने इलास्टिक लूप को अपने एंकल के राउंड लगा लेना है। जब आप थोड़ा सा अपनी लेग्स को खोलेंगे तो क्या होगा, इलास्टिक लूप की एक रेजिस्टेंस से आपके मसल के ऊपर एक टेंशन आना शुरू हो जाएगी। तो आपने क्या करना है कि वही चीज़ जो हमने एंकल वेट के साथ करी है, सारी वही एक्सरसाइज रिपीट करनी है। आप इस सिंपल ऐसे लेग्स को साइडवेज पे लेके जाएंगे तो हिप एबडक्टर्स को इंप्रूव करेंगे। लेग्स को आप ये देखिए पीछे लेके जाएंगे तो आपके हिप और हैमस्ट्रिंग मसल स्ट्रांग होंगे। लेग्स को पीछे लेके जाएंगे, हिप के जो हमारे ग्लूट्स हैं हैमस्ट्रिंग मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। इस तरीके से अगेन हम खड़े खड़े सामने को लेग लेके जाएंगे तो हमारे क्वाड्स मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। हम यहाँ पे खड़े होकर लेग्स को थोड़ा वाइड करके अपनी हिप्स को और नीज को बेंड करेंगे तो हमारे फ्रंट थाई मसल स्ट्रांग हो जाएंगे, फ्रंट हिप मसल स्ट्रांग हो जाएंगे। इन एक्सरसाइजेस को भी आप टेन बाई टू रेपिटेशन के 20 दफ़ा रेपिटेशन के साथ during the day, middle of day में करना है ताकि आपके मसल स्ट्रांग रहें, आपके नी जॉइंट के ऊपर, हिप जॉइंट के ऊपर स्ट्रेस कम हो और आपका वेयर एंड टेयर का प्रोसेस भी रुक जाए। वीडियो के सीजन में हम डिस्कस करेंगे कि हिप या knee arthritis के, अर्ली knee arthritis के या मॉडरेट लेवल के knee arthritis के पेशेंट को रात को सोने से पहले स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। इन स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज का जो मेन ऑब्जेक्टिव वो ये ध्यान रखिए, जब हमारा नी के अंदर arthritis होता है, इसके अंदर कोई इन्फ्लेमेशन होती है, तो सराउंडिंग में जो मसल हैं वो भी टाइट हो जाते हैं। अगर आप डेली बेसिस पे इन मसल के स्टिफनेस को कम करने वाली एक्सरसाइज करते रहेंगे तो उससे आपके जॉइंट की जो मूवमेंट है, Mobility है, बेहतर हो जाती है और आपकी नी में पेन में भी कमी आती है। तो सबसे पहले बहुत आसान है कि अपने बेड के ऊपर आपने सिंपल इस तरह से बैठ जाना है और आपने कोशिश करनी है कि लेग को स्ट्रेट कर लें। लेग को स्ट्रेट करके पाँव तरफ खींचे और रीच करने की कोशिश करें। अगर आपके पास दुपट्टा है, टावल है, उसको डाल के पाँव पे डाल के भी खींच सकते हैं ताकि आपका काफ और हैमस्ट्रिंग मसल स्ट्रेच हो। 15 से 20 सेकंड का होल्ड करें तो ये आपका नंबर 1 स्ट्रेच होगा। 4 से 5 दफ़ा इसको कर लें।
नंबर टू, सिंपल आपने बेड पे लेट जाइए, इस तरह सीधा लेट जाइए और आप कोशिश कीजिए नी को बेंड कीजिए, हिप को बेंड कीजिए और दोनों हाथ आपने यहाँ डाल दीजिए। यहाँ डाल के पुल करके आपने कोशिश कीजिए कि नी को चेस्ट के साथ लगाने की कोशिश कीजिए, उससे आपके ग्लूट्स मसल की स्ट्रेचिंग इंप्रूव हो जाएगी। ये आपका नंबर टू स्ट्रेच होगा, जिसको भी आपने 10 से 15 सेकंड का होल्ड करना है, 5 से 6 दफ़ा करना है। इसके बाद आप 30 सेकंड का ब्रेक ले लीजिए। इसके बाद इसी पोजीशन के अंदर आपने कोशिश कीजिए कि नी को आपने बेंड किया हुआ है और यहाँ से लेग को ऊपर उठाने की कोशिश कीजिए। जितना आप लेग को ऊपर लेके जा सकते हैं, लेके जा सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, उससे आपका हैमस्ट्रिंग जो है डायनेमिकली स्ट्रेच होगा। और ये बहुत अच्छा और सिंपल स्ट्रेच होता है। इससे आपकी नी की, आपकी हिप की, आपकी एंकल की जो Mobility है बेहतर हो जाती है। तो ये नंबर थ्री स्ट्रेच है, पंद्रह से बीस दफ़ा इसको भी करिए। इसके बाद आप फिर बैठ जाइए और सिंपल कोशिश कीजिए कि दोनों टांगों को इस तरह खोलिए और आपने कोशिश करिए जितना आप खोल के यहाँ बैठ सकते हैं। यूँ बैठ के पाँच से छः सेकंड का होल्ड कीजिए, फिर आराम से थोड़े से टांगों को ऐसे सीधा कर दीजिए। फिर आपने आराम से इस तरह से टांगों को, पाँव को मिलाएं जितना आप करीब मिला सकते हैं और स्ट्रेच करें। और इससे क्या होगा, आपको इनर थाई मसल की फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। हिप के ऊपर जब आपके मसल की फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी तो हिप के ऊपर स्ट्रेस कम पड़ेगा, नी के ऊपर स्ट्रेस कम पड़ेगा। ये चार आपको मैंने अभी तक स्ट्रेच बता दिए। नंबर फाइव स्ट्रेच के अंदर आपने क्या करना है, एक टांग को बेंड कीजिए, दूसरी टांग को बेंड करके उस थाई के ऊपर उसका अपनी एंकल रखिए और एंकल रख के इसके बाद उस टांग को ऊपर उठाइए और फिर वापस ले जाइए, फिर ऊपर उठाइए, फिर वापस ले जाइए। तो ये नंबर फाइव स्ट्रेच है। इससे पिरिफॉर्मिस मसल जो होता है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी। अगर हमारा पिरिफॉर्मिस मसल टाइट होगा तो उससे भी हमारे हिप की सराउंडिंग में बहुत पेन रहती है। तो ये टॉप फाइव स्ट्रेचेस हैं जो मैंने आपको दे दिए। इससे आपकी हिप और नी की जो Mobility है वो बहुत बेहतर हो जाएगी। आपने डेली बेसिस पे करना है, कोशिश करना है पाँच से छः मिनट इन स्ट्रेचेस को रात को सोने से पहले करें ताकि आपका हिप और knee arthritis जो है वो कंट्रोल रह सके। ये ध्यान रखिए कि इस video के अंदर मैंने जो आपको मेडिकल टिप्स और एक्सरसाइज बताई हैं, शायद ही दुनिया को भी डॉक्टर आपको बताएगा। आपको morning stiffness होती है, सुबह वर्जिशें कीजिए जो मैंने आपको morning stiffness के लिए दी हैं, तो सुबह में ही morning stiffness खत्म हो जाएगी। ड्यूरिंग द डे आप पाँच से छः मिनट की वेट बेरिंग स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपके जॉइंट, आपके मसल स्ट्रांग हो जाए। रात को सोने से पहले पाँच से छः मिनट की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपके जॉइंट के अंदर से stiffness खत्म हो जाए और सुबह जब सो के उठेंगे तो आपकी morning stiffness भी कम होगी और आपके दर्द में भी कमी आएगी। मैं उम्मीद करता हूँ हिप और knee arthritis के ऊपर आपको ये हमारी video पसंद आई होगी। अगर आपको ये video पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी नई वीडियोस के बारे में आगाही हो। अल्लाह हम सबका हामी हो, नासर हो। अल्लाह हाफिज़।